साथ स्रीकार, तुसी वेख रहे हो पंजाब मेल USA TV, पंजाब चर्चा देविट स्वागत, मैं हासन जीव यश्खरना G20 दे समेलन पारद विछ हो रहे है, अमेरिका दे प्रेजिडेंट जो बाइडन साब आए होएने पारद देविच पूरी दुनिया दिया नजरा लगिया हो याने, इस समेलन दे की रिजल्ट सोनगे और अमेरिका दे रिस्पॉनसिबिलिटी सब तो वद है, बींग अ सुपर पावर अमेरिका तो भी काफी प्रेशर्ज ने, दुनिया दे विच भी काफी प्रेशर्ज ने, जो बाइडन साब दे उते बहुत वड़ी रिस्पॉनसिबिल्टी है दूसरी responsibility United States दी एए है कि अर्थ वे वस्ता United States दी पूरी दुनिया दे उत्ते पर बाव पहुंदी है मार्च दो हुजार बाई तो बाद ब्याज दियां तरां अमेरिका दे विच वदाईयां गयां अपने interest rates हाई करने पहुंदे ने और अधा पूरी दुनिया दी अर्थ वे वस्ता दे हुते एकॉनमी दे हुते की असर पहुंदे है इस बारे गाल बाद करांगे और एक आम तोरते गाल का इज़ाद दी है कि ये United States छेकवी मारत है तब पूरी दुनिया नो जुकाम हो जानता है साड़े माहिर महमान इस बारे की सानुसम ड़ाना चाहूंदे ने आओ नानल गाल बाद करिये मेरे नाल स्टूडियोस दे विच मौजूद ने एकॉनमी दे माहिर डॉक्टर राजीव खोसला खोसला साब वेलकम टू पंजाब चर्चा मेरबाद नी जी खन्ना साब बहुत बहुत थोटी एज एकॉनमिस्ट तुसी इस वकट दी जो सिचुएशन बढ़ी होई है यूएसे दे विच मार्च दो हुजार बाई तो लेकि होन तक किस तरह देख देओ और रेट ओफ इंट्रस्ट नू किस तरह देख देओ और पूरी दुनिया दे उत्ते जो एदा परवाव पहनदा है उसनू किस तरह देख देओ राजीव देखो जी जदो आसी देख रहे हैं ये बहुत ही एक विचित्तर जी स्थिती बनके समने निकली हुई है खना साब दो हजार बी इकीदे दुरान असी देख्या है अप टू इवन दो हजार बाई असी देख्या है भी बियाच जेड़े सी लगा तार कटाए गए और सारे मुल्का वलूं अमरीका किता हो था बाकिया नो भी किताने सारे मुल्का ने बियाच जेड़े ने किता हई disrupt बाट तो बाद ता कि जड़ी अर्थ ववस्था दा चका है जड़ा ओ चक्कार है उको मदार्य हुई लोकाना जेड़े सनति खेत्र दे वेचने उना नूँ खास करके सस्ते वियाज मिनन, सस्ते वियाज देनाल जादा निवेश होवे, जादा निवेश देनाल, जादा नौकरिया निकलन, लोकां दी मंग जड़ी है, ओवदे, लोकां दे जड़े, वेजिज ने, ओवदन, सो एक सिस्टम बनाया गया, एक उपराला कीता गया कि वियाज नूक टाया जावे, और सारे मुलका ने वियाज नूक बहुत थले लेवल तक, 0% लेवल तक भी वियाज नूँ लेके गए मुलक, भी तो नूँ फ्री ओफ कॉस्ट करजा मिलेगा, लेकिन होडी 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 की हुए है, जदों दी रूस दी जंग लगी है उस तो बाद जेड़ी इंफलेशन है, किसे न किसे तरीके देना इंफलेशन वदी है, चाहे ब्लैक सीदे विच्चों दी समान नहीं होडा, चाहे चीन दे विच्चों दी सेमी कंड़क्टर या ताइवान चो सेमी कंड़क्टर काट आं दे हैं, या अमरिका चीन दे विच आपस दर्वेच तना है किसे भी कारण तो लगातार जेड़ी इंफलेशन है उबदी है उस इंफलेशन ते ठल पाउन ते लई सारे बैंका नू ब्याज बताउने पहे हैं एही चीज़ असी देखिए भी किते 2021 बाई तक ब्याज कटाउने पहे सी हुन लगातार जेड़े ब् सारे मुलका नू ओदे नाल ब्याज बताउना पैंद मैं इस चर्चाते होना है उस तो पहला मैं दर्शका नू अपने नू एक चीज और दस नीच होना है भी इंफलेशन जेड़ी है इंफलेशन नौ परसंट तक बद गईसी अमरीका दे वेचे सारे मुलका दे वेचे बाकी सारे मुलका दे फॉर्चून जेड़े ने बाकियां दी किसमत भी उदे नाल लिंक्ड है ता जदो अमरीका दे नौ परसंट तक भी आज बाद गया जरॉम पावल जेड़े ने अमरीका दे युएस फैट दे चेर परसंट उनना ने भी आज बदाए इस तरीके दे न परसंट तक भी आज बद गया है अमरीका दे वेच जो की पूरी एक जिनरेशन पूरी एक जड़ी पुष्टा ने इनना भी आज नहीं देखिया उननीस सो असी देवेच पॉल वालकर दे जमाने देवेच उस वे लेनने भी आज सेगे इस तो भी ज़्यादा सी खैर उस व मेहंगाई पर जड़ी है ओ काभू पूरे तरीके ना लोत ते काभू नहीं पाया गया जेड़ा पिछला डेटा आया है ओ दस दे ने अंकड़े भी 10.18 परसंट दी अमरीका देवेच जुलाई देवेच महंगाई दी दर रही है जड़की अमरीका दो परसंट तक महंगाई परसंट तक लिए असी वचनबाद है ते असी एदे लिए होर जड़ा बयाज है उन्हों बदा सकते हैं उन्हीं भी तरीक स्तंबर नो यूएस फैट दी फेर मुड़के बैठके हो सकता है फिर पॉइंट पची परसंट देनाल बयाज बज़े उन्हों पुंदा की है विज आइलेंड चाइना एदाने मुलकां दे बच पैसा वियतनाम फिलिपिन्स ए मुलकां दे बच पैसा पाउंदे क्योंकि इथे भी आज़े हैं ज्यादा हूंदे छे-सात परसंट आम गल्ला साथे ली पांच-छे-सात परसंट दी भी आई दर देखना ता उथे अमरीका दे जड़े ने इथे पैसा लॉंदे जिन्होंसी FDII या FII वजो देख दे हैं, फॉरन इंवेस्टमेंट दे वजो देख दे हैं, विदेशी निवेश जड़े को ला गया, ओ पैसा जदो अमरीका दे विच ब्याज वाज जनदा है, ओ पैसा FDII या FII जड़े विदेशी जड़े दी तरफ जाना शुरू हो जनदा है, जिदा सी पिछले दिन आच देखिया, बी रपईये नूँ चटके लगने शुरू होगे, रपईया 82, 83 तक पहुंच गया, भून की 83 तो उपर है, कारा नहीं है, विच जड़ो जड़ो अमरीका ब्याज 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 बता जो तुसी गल कीती है, जड़ो अमरीका छिक मार दा बाकी मुलका नूँ जी काम हो जन दा, वो इस करके हुं दा, जे अमरीका ब्याज बता दे, इना मुलका जो सारे पैसे हैं दा, आउटफलो अमरीका बल होजेगा, एह मुलक डिग जानगे, इस करके एह मुलक नाल ब्या शिफ्ट करके अमरीका दे जानगे, और बाकियां दी टीडी एकॉनमी टैटेरी हो जाएगी, ते अमरीका दी एकॉनमी फ्लारिश करेगी, सो यह सारा बिजनस है, बिजनस दी गेम है, और दे वैच पिसदा कौन है, आम, लोग, आम, जनता, कॉमन मैन, सो असी अपां अगे दबा बढ़े होया है, सो क्रूड ओयल दी, जो रेट्स ने, इंटरनेशनल मार्केट दे विच, ओ यूएस डॉलर दी, जो मजबूती है, उदे ना, इंटर रिलेटिड हों देने, क्योंकि उदे मुताबे की फ्लक्चुएट कर देने, सो इस बार, देखनों आ रहे है के, जेड़ा इंटर कनेक्शन है, एक कोई टुट गया है, रेट्स नो लेके काफी कुछ फलक्चुएशन्स देखनों मिल रही है, राजीव। जेपनीज येन दे मुकाबले क्या, इंडियन रुपईय दे मुकाबले क्या, यौन दे मुकाबले चीन दे, डॉलर उत्ते है, यानि डॉलर दी स्ट्रेंथ मापन दा एक तरीका है, उन्हों केंदे है डॉलर इंडेक्स, डॉलर इंडेक्स उन्नीस सो सतर मेना दे विच बन करण सी्ज़ इन आपके धेक्षाम प्रफाने नहीं दिखिया जान्दा है ऑग्से 59 milk water published दो अगेंस्ट तुसी गलब बिल्कुल ठीक किती है जदो डॉलर बद जदो डॉलर इंडेक्स मजबूत हुनदा है ता कुरूड जड़ा है थरलेनू होंदा है उदा कारण ए है जदो भी डॉलर इंडेक्स वाद ता इदा मतलब है भी पैसे ता आउटफलो हो रहे हैं मुलक सब्सक्राइब कर दो डॉलर इंडेक्स मजबूत हुनदा है ता कुरूड जड़ा है वो सस्ता हुनदा है पर एद की फेर एक बड़ी हरानी दिगा तिन कारण एदान देने जिदे जिदे नाल है होया कि डॉलर भी मजबूत हो रहे है पर उसने नाल कुरूड जड़ा है ओवी तेल जड़ा कच्छा तेल है ओवी बद्दा जा रहे है कुरूड इस पर ले कानमें डॉलर प्रती बैरल दे कोल है दे तो महंगे रपएए देनाल सानु महगा तेल भी आयात करना पैरे है सो बड़ी बड़ी प्रॉब्लम है उदे कारण की यह क्यों है ऐतकी अतना हो रहे है वह क्रूड जेड़ा है डॉलर बदन देनाल कुरूड दे रेट नहीं गिरे उस दा पहला कारण होया है चीन चीन दा अर्थ चारा जड़ा है उथल्ले है क्योंकि चीन ने नुवंबर दिसंबर तक चीन दे वेच ओथे करुणा वाले जड़े प्रतिबंद सी ओ लगे रहे ने है इस करके चैना लिख सब्तों बलतर सब्सक्राइब निख लोग वेच नयुद के लिख सब्तों सकता है उथे मग करणे पहला कारण पेला कारण घरमज़ा कारण धूजी बलतर सी चार्मनिद फ़ेच पह्ले सब्सक्राइब करें तीसरा करने हुए अभी वर्ट ओवर जड़े जड़े जड़ा पहला किती है पिछले बाग देच्च के जड़े केंदरी बैंक ने हर पासे वो ब्याज बदा के रख रहे हैं जड़ो ब्याज बदा था नवा निवेश नहीं हुदा या कट हुदा तीनों केसे देवेचे चीन दा फेक्टर हो गया जर्मनी दा फेक्टर हो गया केंदरी बैंक हो गया जीदे करके जड़ी मंग है एनरजी दी फॉसिल फ्यूल्स दी पेट्रॉल डीजल दी डेच्छ गैस दी ओक टंदा ख़चा है एस करके एस चीज़ते ठल पॉंड दे लई ओपेक कंट्रीज ने की किता खास करके साउधी अरेबिया और रश्या ने की किता उनने के अभी असी दिसंबर तक अपनी सप्लाईयों गटा दने हैं उनना नुबारा नहीं खांदा उनना दे मुलकाने हुँ ओकें असी डॉलर त मड़ी ने आफनी सप्लाई एक पॉइंट तेन मिल्यों बेरल प्रती देन इक बेरल गोगिंच बेरल को लिद ard तेल हुंड़ी ओस ओडि उक पॉइंट तेन मिल्यों यानि कि तेरा लख जेढा लीत है एक दिंदे वेच भेरल जेडा है था दिन दे विच ओधी सप्लाई कटाती आर्टिफिशल मार्केट दे विच शोटेज क्रियेट किती है जिदे नल तेल दे रेट जड़े हैं बद गए हैं हुन एक हद्षा है जो स्टेंडर एंड पूर निर्मल बांग जेडियां एंद दियां रिटिंग एजन्सीज या अनलिस्ट है ने ओ अपने अनलिस्ट दे अभी प्रॉल दे रेट जड़े हैं दूजे पसे क्रूड मेंगा मिल रहा है तीजे पसे लेक्षना होन करके सरकार जड़ी है वो दोस्वर पर यह देना गैस दे रेट कटा चुकी है एल पीजी दे हुने जड़े हाउसोल्ड दे ली स्लंडर दे जड़े रेट हों कटे यह प्रॉब्लम्स जड़ियां ने किसे डबल ड्यूटी पह जाएगी क्योंकि पैसा कट मिलेगा जदो आसी एक्सपोर्ट करांगे इंपोर्ट करांगे ते पैसा बाद देना पहेगा सारा कुछ खेंड गया यह पूरी दुनिया नों पुगतना पह रहे है और कितना किते जो डी डॉलराइजेशन दी गाल हो रही देविच सो यह सारी गेम इंटर्नल गेम है मैं फिर उती हमागा आम जनता नों एदा खामयाजा पुगतना पहेंदा है सो हर मुलक कोई ना कोई स्टैप चुकता है जिमें रशिया ने स्टैप चुकिया कैसी सप्लाइग कटा देने अपनी क्योंकि सानू क्रूड ओयल मतलब है सानू डॉलर मतलब नहीं तो ओ अपना क्रूड ओयल देख ते सप्लाइग कटा रहे है तो हमें इस शौटेज उन्ह कमें क्रियेट कीती ती एक आर्टिफिशल कमें क्रियेट कीती है ठीकोसे थिरह तरह इंडिया ने वी बेproblem का देते है बिल्कुल ठीक है जी पिछले दिनी है खबरा आईया ने और अमरीका दे जड़े न्यूस पेपर्स ने ओना चो देख्या गया कैनेड़ा दे विच भी देख्या गया जित्थे जित्थे पार्ती वास कर देने वे उत्थे लोका ने स्टॉक कर लिया जदोनन वे पता लगा व अपने गोल चॉल जड़ा है स्टॉक करना शुरू करता ए गनेड़ा दे विच भी हुए है अमरीका दे विच भी हुए है और मुलका दे जित्थे जित्थे पार्ती वास करते ने उत्थे बहुत ज़्यादा ए टेंडेंसी रही है कारन यह है खना साब 40 परसंट वर्ड दा जड़ा चावल है हो देखे एक्सपोर्ट हमदा 40 परसेट जड़ा एक्सपोर्ट है चोड़ादा चाहे नुड़ वास्ते चावल बनने चीन देची वेतनाम देची थाई लैंड भी है लेशिया दे वीच उनाच हिपे हिंदोस्तान दा चावल यूज उन्ड़ा है उना ही हिंदोस्तान दा चावल दा एक्सपोर्ट जड़ा है वर्ड दे विच बहुत मैने रखदा है पर इस रफ एक चीज नहीं है उसी जिदा गल किती है खना साब भी IMF ने किया या सिंगापूर ने के या युनाइटिट स्टेट्स ने हिंदोस्तान नो रिक्वेस्ट कीती है उनने एक चावला दे निर्यात दे तुसी बैन ना लाओ इस सिरफ चावला दा मसला नहीं है जैसी हिंदोस्तान ता इस विले फूड जड़ा इंफलेशन है जड़ोसी उन्हों दे बैन कीता गया एद की वी ओ बैन चल रहे है आन वाले टाइम दे मिच भी हजे उदे बैन दे खुलन दे कोई स्कोप नहीं है नो चोड़ा दी गल होई यह नॉन बासमती चावल जड़ा बैन हो गया है इससे तरीके ना बासमती जड़ा है बासमती चावल दे ले एक बारा सो डालर प्रती टन दे उपर दी तुसी एक्सपोर्ट करना तक अर्सा दे नहीं ता नहीं करना इससे तरीके ना जड़ा सेला राइस है जिन्हों सी पार बोईट राइस के नहीं सेला चावल जड़ा है सेला चावल दे ले भी एससे तरीके देना भी परसंट दी एक् उगर्दा एक्सपोर्ट जड़ा है ओ बैंड है आखिर प्रॉब्लम की है प्रॉब्लम हिंदोस्तान दे विच फूर्ड रिजर्व नू लेके इस बिले बहुत ज्यादा स्थिती गंबीर बनी हुई है हिंदोस्तान ने जड़ा असी क्रोड लोका नू राशन देना शुरू क कर तफरी चावलत दाल जड़ी देनी शुरू करती सी ओ दे करके समस्या है डिफेंस नू जानी है जड़ी डिफेंस फोर्स ने उना नू जड़ा फूड स्टॉक्स ने ओ जनते ने सरकार एफसी आई ते गुदाम दे विच्छों दी इसे तरीके दे नाल जड़ी फूड द दाला नू लेके समिस्या बनी होई है एस करके हिंदोस्तान समने फड़ी ने दिसंबर तक जड़ी गरीब कल्यान अन्य योजना है डिसंबर तक पहला चलाई गई सी हूं हो सगदा एनू होर अगे तक एक्स्टेंड कीता जावे असी क्रोड दुक्कानू जेड़ा राशन है मुफ्त दा ए पांच किलो नाज जेड़ा है ओ हो सगदा मार्च अपरेल या जून तक चलाना पवे लेकिन पिछे मौनसून जेड़ा है प्रॉब्लम आ रही है मौनसून पूरे तरीके देना नहीं रे उत्वे बार्षा नहीं हो यह जीदे करके प्रॉब्लम जेड़ी है फूर्दी बदी हुई है लिए हिंदोस्तान ने की किता है लिए बाकी मुलका दे लई एक्सपोर्ट बैन करता है ताकि अपने कर आ लेक्ष्णा ते वे ले ले किते ए ना वभी इना दे रेट बज़न क लेकिन हिंदोस्तान दी सरकार नहीं कर सके यह देनालिक होर भी पॉइंट जुड़दा है देनाल जड़ा है खना साब भी उदे करके प्रेशर की देते आ गया प्रेशर पह गया थाइलेंड दे उत्ते फिलिकीन से उत्ते वियत नाम ते जेड़े होर जित्तों दी एक्सपोर देनालिक होर जुड़दा जिड़ा ब्लैक्सी ग्रेन डील है गी है रशिया ने पिछले दिनी एक है तभी जे ब्लैक्सी दे विच्चों किसे भी चीज दस निर्यात या आयात होएगा ओ बंब देनालों नो उड़ा देगा और जहाँ जानू ता उदे करके भी इंफलेश तो जिड़ी चल रही है इलेक्शन्स दे क्योंकि एथे वी फूड मार्किट है और अमेरिका दी फूड मार्किट है बाकी थाइलेंड दी तो इसी गल कीती है फिलिपीन्स दी गल कीती है हार फूड मार्किट दे उते है दासर पहर है क्योंकि इंडिया ने बैन कर देता है चौड़ानू उन्हा मुल्काने विज एक्सपोर्ट करना पिकॉज इंडिया विज इलक्षिंस दा महौल है सो इंडिया विज तुहारा दा भी महौल है क्योंकि ऑक्टूबर तो तुहार शुरू हो जाने ने और असी जानते हैं कि साधे मुल्क दा सारा महौल तोहारा दा महौल ही रहें दा है और इंडिया नो तोहारा दा देश भी क्या जन्द है सो इस तोहार दा इस महंगाई दा और इनना इलेक्शन दा आपस देविच की कनेक्शन बैठन वाड़ा ए फेस्टिवल सीजन कितना दा जाएगा आम जनता वसे राची फेस्टिवल सीजन इतानी लग रहे है सर भी कोई किसे तरीके दी रिलीफ लोका नो मिल जाएगी क्योंकि खंड जेड़ी है जदो गड़ना जेड़ा है गड़ना बरसात ना हून कारण गणने दी जेड़ी पैदावार और काट होएगी ज़ने दी पैदावार काट हों दा मतलब है खंड दे रेट बद जाना मार्केट दे विच और सारियां मठैयां दे विच खंड यूज हुं दी है ता किते न किते खंड तो होग जैसी शुरू करते हैं उथे महंगाई दी मार पाएगी इसे तरीके दे नाल दूजी गल जड़ी है जड़ी स्पाइसेज ने मसा मतलब है जड़ा तर केरला करनाट का दे विच्छों दी उत्थे एद की बारिश नहीं हुई मॉंसून वीक रिया एल नीनों दा असर जड़ा है उत्थे सब तो वद पे आएगा उत्थों दी चायो लॉंग है लेची है दाल चीनी है इना सारियां चीज़ां दे रेट जड देख देए घंदा साफ इना सारेयां दे रेट जड़ेने वद रहने चोरा दी अप्ड़ी तीASीकर को टी और कंकां दे प्रपेख देबेच लोगर वीयर्स विच पानीं कट गया मॉंसून द नाहुन कारण रेजर वईर्थे विच पानीं कट गया जे अडिर अरभी दी आ पानी दम्स दक्राइब पानी नहीं चट्डिया जायेगा क्योंकि अपने पूल पानी कट रहें रहा हैं रहें तो फूड इंफलेशन जेडिया है जिस रएके नहीए का इनने भी अमरीका पारिका तो जब व्याज बदन दिना बाकी मुलकां दे अधर पेंदा हिं दोस्तां दे इस्टान दे अधर पेंदा तो धा जिपकेश में की ततनार है, कि यहीं आज़ी प्रेक्व कर देया, कि अपने दर्श्क्न गुजारेश कर देया कि अपने विचार सानू मोगा है, खरीई आज चेनल पूंचाब में, आजहेमें कंशाया